सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं आईपी university के बारे में। काफ़ी सारे लोग इसको IP university बोलते हैं, लेकिन इसका पूरा नाम है Guru Gobind Singh Indraprastha university, जो कि Delhi के अंदर है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि कौन-कौन से College एफिलेटेड है, किस तरह के courses होते हैं, डिपार्टमेंट कहाँ पर है, कब एस्टेब्लिश की गई थी, इसके अलावा Fees स्ट्रक्चर कैसा है, placement किस तरह की है, admission प्रोसीजर क्या है, हर चीज़ के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। और मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर आपको वीडियो सही लगे तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बहुत ही छोटी सी रिक्वेस्ट है। सो, जो IP university है वो एस्टेब्लिश की गई थी 1998 के अंदर, यानी कि बहुत ज़्यादा वक्त अभी नहीं हुआ है। मैंने अब तक जितने भी College को रिव्यू किया है तो देखो कितने पुराने College हैं भाई, 50 साल पुराने हैं, 100 साल पुराने हैं, 200-200 साल पुराने College भी है बहुत सारे तो Delhi university के अंदर। लेकिन ये जो है IP university वो एस्टेब्लिश की गई थी 1998 के अंदर, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो टाइम है वो अभी नहीं बीता है। तो इससे क्या हुआ कि जब मैं आपको नोटेबल एल्यूमिनाई बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा बूढ़े लोग यहाँ पर नहीं होंगे, बहुत ज़्यादा यंग नोटेबल एल्यूमिनाई, एल्यूमिनाई आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। और 1998 यानी कि जब मेरा बर्थ हुआ था, जब मैं पैदा हुआ था, उसी साल ये एस्टेब्लिश की गई थी, राइट। <laughs> सो अगर मैं बात करूँ इनके कैंपसेस एंड कॉलेजेस की, तो देखिए कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती है जिसके साथ काफ़ी सारे College एफिलेटेड होते हैं, जैसे कि Delhi university है, 70 के आसपास College एफिलेटेड है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती है जो फोर्टिफाइड Campus जिनके होते हैं, जैसे कि एलपीयू हो गया या फिर एमईटी वगैरह हो गई या फिर बहुत सारी और यूनिवर्सिटीज़ हैं। लेकिन IP university जो है इसके अंदर बेसिकली दोनों तरह की चीज़ें हैं। इसके अंदर आपको एक Campus भी देखने को मिलता है जो कि द्वारका के अंदर है, एंड इसके साथ साथ Delhi के अंदर ही आपको 120 से भी ज़्यादा कॉलेजेस IP university के साथ एफिलिएटेड देखने को मिलते हैं। तो आप समझ सकते हैं कितने ज़्यादा College हैं। इसके अंदर आपको 35 गवर्नमेंट College एफिलिएटेड देखने को मिलेंगे, प्लस आपको 89 जो है प्राइवेट College एफिलिएटेड देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से इनका Campus भी है द्वारका के अंदर, इसके अलावा कॉलेजेस भी है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ कि मान लीजिए आप ये सोचते हो कि यार मुझे तो मेन Campus के अंदर ही admission लेना है IP university के अंदर, तो भाई मेन Campus के अंदर कुछ स्पेसिफिक courses ही आप कर सकते हो, कुछ स्पेसिफिक डिपार्टमेंट्स ही हैं। इसके अलावा मान लीजिए आपको बी बी ए, बी कॉम जैसे कुछ courses करने हैं तो उसके लिए फिर आपको कॉलेजेस के अंदर ही admission लेना पड़ेगा, ठीक है। अब मान लीजिए मेन Campus में आप admission लेना चाहते हो तो किस तरह के courses होते हैं वहाँ पर भाई आप मास्टर डिग्री के courses कर सकते हो, जैसे कि आपका, अ, एम बी ए हो गया या फिर आपकी एम ए हो गई या फिर आपकी एम एस सी वगैरह हो गई। इसके साथ साथ आप मान लीजिए कोई इंटीग्रेटेड कोर्स करना चाहते हो, जैसे कि, अ, B tech plus M tech का कोई कोर्स है, B A L L B का कोर्स है, उस तरह के courses कर सकते हो। इसके अलावा हाँ बी टेक भी आप वहाँ से कर सकते हैं। तो कुछ ऐसे courses आप कर सकते हो मोस्टली। लेकिन मान लीजिए आपको B B A, B com जैसे कुछ courses करने हैं तो उसके लिए फिर कॉलेजेस है ही आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेंगे और वही आप admission ले पाओगे, ठीक है। तो स्पेसिफिक डिपार्टमेंट्स आपके Campus में देखने को मिलेंगे एंड अलग courses आपको कॉलेजेस के अंदर देखने को मिलेंगे। अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, एक बार आपको उनकी वेबसाइट ओपन करके कि कौन-कौन से courses जो है वो IP university आपको ऑफर करता है। तो एक बार आप वो देख लीजिए, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पर IP university की वेबसाइट ओपन की है और यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कि कुछ ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो university स्कूल ऑफ स्टडीज़ जो है वो आपको प्रोवाइड करता है, यानी कि जो university के डिपार्टमेंट्स है वो आपको प्रोवाइड करते हैं, जो कि द्वारका के अंदर university है वहाँ पर।
और ये है एफिलेटेड कॉलेजेस आपके कौन कौन से हैं एंड वहाँ पर कौन कौन से courses आपको ऑफर होते हैं। तो लिस्ट ए है एंड लिस्ट बी है। लिस्ट ए है आपकी university के ऑफर वाले एंड लिस्ट बी है आपके एफिलेटेड कॉलेजेस कौन कौन से ऑफर करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं चलो university की। तो अगर आप university Campus के अंदर पढ़ाई करें तो किस किस तरह के courses आप कर सकते हो। एम एड आप कर सकते हो, M S C in biodiversity and conservation है, एम टेक बी टेक हो गया, इसके अलावा अगेन एम टेक आप कर सकते हो। तो कहने की बात है कि यहाँ पर बेसिकली आप जो मास्टर डिग्री courses है वो आप मोस्टली कर पाओगे। इसके अलावा आप बी टेक कर सकते हो, इसके अलावा आप जर्नलिज्म वगैरह जो है वो भी आप आई होप यहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हो, सब जगह पर B tech M tech B tech M tech लिखा हुआ है, बी आर का आप कर सकते हो। फिर इसके अलावा अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आप देख पा रहे होगे B A L L B, अगर आपको B A L L B integrated करना है तो आप वो भी कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो एम बी ए भी आप कर सकते हो, master of business administration M B A अगर आपको करनी है वो भी आप यहाँ पर अवेलेबल है। मास्टर ऑफ law भी आप कर सकते हो, राइट। इसके अलावा अगर हम और नीचे आते हैं तो again M tech M tech लिखा हुआ है। फिर इसके अलावा मास्टर ऑफ आर्ट्स यानी कि एम ए अगर आपको करनी है, एम ए भी आप कर सकते हो यहाँ से। फिर इसके अलावा अगेन एम टेक है, इसके अलावा फिर मास्टर ऑफ law है वीकेंड पे। फिर अगर हम और नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे डिप्लोमा अगर आपको करना है तो post graduate diploma equity research, ये कुछ स्पेशलाइजेशन है यहाँ पर आप कर सकते हो। डेटा एनालिटिक्स के अंदर आप स्पेशलाइजेशन कर सकते हो डिप्लोमा अगर आपको करना है तो। तो यहाँ पर ये डिप्लोमा अवेलेबल है। इसके अलावा एम ए इन फिलोसफी भी यहाँ पर अवेलेबल है अगर आप डिपार्टमेंट से कर रहे हो तो। तो ये कुछ courses हैं जो आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और अगर आप पीएचडी कर रहे हैं डॉक्टर ऑफ फिलोसफी तो देखो सिक्सटीन डिसिप्लिन के अंदर आप पीएचडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये अगर आप देखोगे तो फोर्टी जो courses है ऑलमोस्ट वो आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं जो university के अंदर आप पढ़ाई कर सकते हो। इसके बाद हम बात करते हैं एफिलेटेड कॉलेजेस की। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं बात करूँ एफिलेटेड कॉलेजेस की तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएंगे एफिलेटेड कॉलेजेस। और यहाँ पर देखिए ये है आपके प्राइवेट कॉलेजेस सारे के सारे, और इसके नीचे अगर आप देखोगे तो सारे के सारे जो गवर्नमेंट कॉलेज की लिस्ट है वो यहाँ पर शुरू हो जाती है नीचे से। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है सेल्फ फाइनेंसिंग है। देन इसके बाद यहाँ से आ जाती है लिस्ट ऑफ गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस। और आपको जानकर बिल्कुल हैरानी होने वाली है कि भाई यहाँ पर प्राइवेट कॉलेजेस जो है टोटल नंबर ऑफ कॉलेजेस वो 89 है एंड जो total number of government colleges हैं वो भी ऑलमोस्ट 40 कॉलेजेस हैं। तो 89 तो आपके प्राइवेट कॉलेजेस हैं, 40 आपके गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, और यहाँ पर खुद का भी university का डिपार्टमेंट जो है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो कितने सारे courses हैं, कितने सारे कॉलेजेस हैं भाई, अगर मैं बताना शुरू करूँ तो शायद शाम ही हो जाएगी। <laughs> तो इसलिए आप एक काम कर सकते हो, आप IP university की वेबसाइट ओपन करना, प्रोग्राम्स पे आ जाना और आप यहाँ पर चेक भी कर सकते हैं। हम एक बार वैसे ही रफ आइडिया ले लेते हैं। तो देखो यहाँ पर एम बी आपको करनी है वो कर सकते हो, बी बी आपको करनी है, बी एड आपको करनी है, फिर again M B A, B B A, B com honours अगर आपको करनी है वो भी आप कर सकते हैं, एम सी ए है, बी पी टी है, इसके अलावा बी टेक, बी टेक काफ़ी सारे कॉलेज आपको यहाँ पर ऑफर कर रहे हैं। फिर इसके अलावा अगर हम बात करें देखो एम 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 सी ए है, एम आर्क है, डिपेंड करता है कौन सा कॉलेज आपको ऑफर कर रहा है। मान लीजिए आप कोई ऐसा कोर्स करना चाहते हो जो पर्टिकुलर कॉलेज आपको ऑफर करता है तो आपको देखना पड़ेगा कि भाई ये वाला कॉलेज आपको चाहिए या फिर ये कॉलेज चाहिए, कोई कोई भी आपको कॉलेज चाहिए, आप एक बार देख लीजिएगा। तो इस तरह के कॉलेज एंड इस तरह के courses आपको IP university ऑफर करती है। बाकी अगर आपको मान लीजिए एक बार चेक करना है कि भाई क्या क्या आपको इस लिस्ट तक आना है कि लिस्ट कैसे आप देख सकते हो, तो बहुत ही सिंपल है। आपको क्या करना है, आपको IPU की वेबसाइट ओपन करनी है, ठीक है, I P U dot A C dot in.
जैसे ही आप ये वेबसाइट ओपन करते हो आपको देखो कुछ इस तरह का पेज दिखेगा, फ्रंट पेज। आपको अकेडमिक्स पे आ जाना है और उसके बाद लिस्ट ऑफ प्रोग्राम्स, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे ये लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। तो इस पर क्लिक करना, आपके कॉलेज खुल जाएंगे। बहुत ही सिंपल है। तो आप एक, एक काम करना, आप अच्छे से एक बार रिसर्च कर लेना कि भाई कौन कौन से कॉलेज आपको कौन से courses ऑफर कर रहे हैं, कितनी सीट्स हैं, कितने साल का प्रोग्राम है, वो सब आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ प्रोग्राम्स है जो IP university आपको ऑफर कर-, करती है। मोस्टली सारे ही प्रोग्राम्स आप कर सकते हो। एमएससी नर्सिंग भी अब यहाँ पर हो रहा है, देखो, तो सभी आप कर पाओगे, राइट। तो चलते हैं वीडियो की तरफ आगे और बाकी आप ये वेबसाइट ओपन करके देख सकते हैं। सो I hope आपको एक आइडिया लग गया होगा कि भाई IP university के अंदर कितनी ज़्यादा वैरायटी ऑफ courses आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, कितने सारे मतलब कॉलेजेस हैं, कितने सारे courses हैं, दुनिया भर के courses हैं भाई। इसके बाद हम लोग बात करते हैं admission प्रोसीजर की कि admission प्रोसीजर क्या है IP university का। तो देखिए IP university आपको दो डिफरेंट तरह से admission देती है। सबसे पहले मान लीजिए अगर आप कोई ऐसा कोर्स करना चाहते हैं जिसका नेशनल एग्जाम ऑलरेडी है, जैसे कि मान लीजिए आपको बीटेक करनी है, तो बीटेक जो है भाई वो दो तरह से आप कर सकते हो। या तो आप एक काम कर सकते हो, जो जेई के आपके एग्जाम होते हैं उसके स्कोर्स के बेसिस पर भी आप बीटेक कर सकते हो IP university से, या फिर मान लीजिए अभी जो सीयूटी आ गया है उसके थ्रू भी आप अपना जो बीटेक है वो आप कर सकते हैं। पहले IP university का खुद का एंट्रेंस एग्जाम हुआ करता था IPU CET, बट अभी नया एंट्रेंस एग्जाम आ चुका है सीयूटी, तो सीयूटी के थ्रू भी IP university अपने admissions लेती है। इसके साथ साथ मान लीजिए आप एमबीए कर रहे हो तो भाई कैट के स्कोर्स के साथ भी आप कर सकते हो। इसके अलावा मान लीजिए जैसे कि आप बी ए एल एल बी करें तो क्लैट के स्कोर के साथ आप कर सकते हो। तो ये कुछ नेशनल एग्जाम्स होते हैं जिनके थ्रू आप अपने स्कोर्स के बेसिस पर आप IP university के अंदर admission ले सकते हो उन पर्टिकुलर courses के अंदर। इसके अलावा मान लीजिए जैसे, जैसे कि आपको बीबीए करनी है, आपको बीकॉम ऑनर्स वगैरह करनी है, फिर आपको, आपको कुछ और करना है, तो पहले उसके लिए IPU CET एग्जाम हुआ करता था, बट अभी यहाँ पर सीयूटी इंट्रोड्यूस कर दिया गया है, तो सीयूटी के अंदर ही IP university आ चुकी है। लास्ट ईयर नहीं थी लेकिन इस बार ही आ गई है, तो आपको सीयूटी के थ्रू ही admission मिल जाएगा IP university के अंदर। तो मैं हर बार ही बताता हूँ आपको, फिर से बता देता हूँ एक बार पूरा पूरा प्रोसीजर। फर्स्ट स्टेप क्या आपका होने वाला है कि आपने सीयूटी का फॉर्म फिल कर दिया, राइट। सेकंड स्टेप क्या होगा आपका कि भाई आपने सीयूटी का एंट्रेंस टेस्ट दे दिया। जब आप सीयूटी का एंट्रेंस टेस्ट दे रहे होंगे तो उसके आसपास या उससे पहले अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ के फॉर्म्स आ जाते हैं, तो फिर आपको IP university का जो फॉर्म है वो आपको फिल कर देना है। फिर उसके बाद क्या होगा, उसका बाद आपका जो सीयूटी का रिजल्ट है, स्कोर है, वो आपका आ जाएगा। देन उसके बाद आपकी काउंसलिंग होगी IP university के अंदर। काउंसलिंग के अंदर बेसिकली यही होता है कि आपके भाई कितना आपने स्कोर किया है उसके बेसिस पर आपको कौन सा College मिल रहा है। तो आपने जो भी सीयूटी के अंदर स्कोर किया होगा उसके बेसिस पर आपको जो डिफरेंट कॉलेजेस हैं वो आपको अलॉट कर दी जाएंगे। भाई आपके स्कोर के बेसिस पर, आपके रैंक्स के बेसिस पर आपको ये वाला College मिल रहा है, तो उसके थ्रू आपको जो admission है IP university के अंदर पूरी तरह से मिल जाएगा। फर्स्ट स्टेप सीयूटी का फॉर्म फिल कर दिया। सेकंड स्टेप आपने अ, जो सीयूटी का एंट्रेंस टेस्ट है वो दे दिया। इसके साथ साथ उसी वक्त आपके फॉर्म्स भी आ जाते हैं, पहले भी आ सकते हैं, बाद में भी आ सकते हैं। तो आपने फॉर्म फिल कर दिया IP university का। IP university का फॉर्म फिल करने के बाद आपकी काउंसलिंग हो जाएगी, आपका फाइनल admission हो जाएगा सीयूटी के स्कोर्स के बेसिस पर। तो ये आपका admission प्रोसीजर होने वाला है। और मैं आपको दोनों तरह के admission बता दिए हैं कि भाई नेशनल लेवल जो एग्जाम्स होते हैं वो भी IP university आपके एक्सेप्ट करता है बीटेक के लिए, या फिर आप एमबीए करना चाहते हो, या फिर आप बी एल एल बी जैसे courses करना चाहते हो, तो उसके लिए आपके नेशनल लेवल के एग्जाम जो है वो भी यहाँ पर, अ, एक्सेप्ट किए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका IP university का पूरा पूरा admission प्रोसीजर होता है। इसके बाद अगर, अगर हम लोग बात करें Fees स्ट्रक्चर की, तो देखिए यहाँ पर भाई कितने सारे Campus के अंदर डिपार्टमेंट्स हो गए, कितने सारे अलग अलग कॉलेजेस हो गए, कितने सारे courses हो गए, तो Fees स्ट्रक्चर के अंदर आपको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। कहीं पर आपको Fees तेईस हज़ार से चौबीस हज़ार देखने को मिल जाएगी, कहीं पर वही Fees आपको भाई दो लाख रुपए के आसपास देखने को मिल जाएगी। तो डिफरेंट वैरायटी ऑफ Fees आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अभी देखिए आपको जो फिलहाल स्क्रीन पर दिख रहा है, अगर मान लीजिए आप university Campus से पढ़ाई कर रहे हो, बीटेक प्लस एमटेक आप कर रहे हो, तो तेईस हज़ार रुपये पर एनम की आपकी ये Fees लगने वाली है, राइट। इसके अलावा देखिए यहाँ पर दो इंस्टीट्यूट्स है, जेएसएस नोएडा है, डीएवी फरीदाबाद है। वहाँ से अगर आप मान लीजिए बीआईएस कर रहे हो, बीसीएम कर रहे हो, तो वहाँ पर आपकी Fees thirty thousand per annum के आसपास लगने वाली है। इसके अलावा अगर मान लीजिए आप भाई सेल्फ फाइनेंस फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूट से अगर आप पढ़ाई कर रहे हो, तो वहाँ पर एमबीए की Fees आपकी भाई पंद्रह से बीस हज़ार यहाँ पर लिखा है, एमसीए की बीस हज़ार है, एलएलबी की पंद्रह हज़ार के आसपास है, बीएचएम की आपकी बारह हज़ार के आसपास है, राइट। तो ये जो Fees स्ट्रक्चर है आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा बी आर्क, मासकॉम, बीटेक वगैरह की भी पंद्रह हज़ार है, तो ये भी काफ़ी कम है। लेकिन देखिए मान लीजिए अगर आप कॉलेजेस की Fees के बारे में बात करेंगे, जैसे कि आप बीबीए करना चाहते हो, आप बीकॉम वगैरह करना चाहते हो, आपको पढ़ाई करनी है भाई महाराजा अग्रसेन से, सूरजमल से, विप्स से, जो कि IP university के टॉप कॉलेजेस हैं। अगर आप यहाँ से पढ़ाई कर रहे हैं तो विप्स की जो Fees होने वाली है आपकी, विप्स मतलब Vivekananda institute of professional studies, जो कि I guess Rohini में है या फिर मैं देख के बता दूंगा, वही पीतमपुरा, पीतमपुरा में है जो कि विप्स। तो देखिए अगर हम बात करूँ विप्स की, तो यहाँ पर आपको जो Fees देखने को मिलती है, मान लीजिए आप भाई कर रहे हो बीबीए कर रहे हो, बीकॉम कर रहे हो, इकोनॉमिक्स कर रहे हो, इंग्लिश है, बीसीए है, बीएलबी वगैरह आप कर रहे हो, तो आप देख पा रहे हो यहाँ पर Fees स्ट्रक्चर आपको एक लाख के आसपास Fees स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है भाई सभी courses का एक साल का। इसके अलावा बीटेक अगर आप कर रहे हो विप्स से, तो यहाँ पर one point three three lakh जो आपकी Fees है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो भाई यहाँ पर आप मान लीजिए टॉप College टारगेट कर रहे हो IPU university का, तो टॉप कॉलेजेस के अंदर आपको एक लाख के आसपास Fees जो है देखने को मिलती है। मैं आपको एक दो एग्जाम्पल्स और दे देता हूँ अभी। जैसे आप टारगेट कर रहे हो Maharaja Agrasen college of management studies, जो कि भाई बीबीए के लिए काफ़ी बढ़िया College है, IP university का टॉप College आप लगा सकते हो उसको, बिल्कुल ही टॉप College है। तो बीबीए कर रहे हो, बीकॉम कर रहे हो, बीएलएलबी कर रहे हो, तो वहाँ पर भी आपको एटी एट थाउजेंड से लेकर के वन पॉइंट फाइव लाख के आसपास Fees यहाँ पर देखने को मिलती है। इसके अलावा मान लीजिए आप Maharaja Agrasen institute of technology आप कर रहे हो, यानी कि आप एम, जो आपने सुना होगा Maharaja institute of, Maharaja Agrasen institute of technology, आपने बहुत बार नाम सुना होगा इसका। तो अगर आप यहाँ से मान लीजिए बीटेक कर रहे हो, एमबीए वगैरह कर रहे हो, तो वन पॉइंट फोर लाख से लेकर के वन पॉइंट सिक्स लाख के आसपास Fees है। और हॉस्टल की अगर आप देखोगे तो वन पॉइंट थ्री लाख से लेकर के वन पॉइंट नाइन सिक्स लाख के आसपास Fees है। तो Fees भाई काफ़ी ज़्यादा इन कॉलेजेस की। इसके अलावा अगर मैं प्लेसमेंट्स की बात करूँ तो देखो अब यहाँ पर placement भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि किसी भी university के अंदर जब आप admission लेते हो तो Fees स्ट्रक्चर भी आप देखते हो और आप placement भी यहाँ पर देखते हो। तो placement भी अगेन डिपेंड करता है कौन सा कोर्स आप कर रहे हो। अगर मान लीजिए आप M tech, B tech, M C वगैरह कुछ कर रहे हो, तो इसकी जो placement रही थी, हाईएस्ट placement काफ़ी ज़्यादा बढ़िया थी भाई, थर्टी से फोर्टी एल पी ए तक का आपका हाईएस्ट पैकेज लग गया था, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया थी। एवरेज पैकेज आपका यहाँ पर eight to twelve L P A का था। लेकिन अगर मान लीजिए आप करना चाहते हो भाई, जैसे कि आप B A L L B कर रहे हो आप बी आर कर रहे हो एल एल एम अगर आप कर रहे हो या फिर कुछ ऐसे courses कर रहे हो, तो देखो यहाँ पर मीडियन पैकेज लिखा हुआ है। मीडियन पैकेज का क्या मतलब होता है कि भाई मिडल वैल्यू, बीच की वैल्यू क्या है, उससे ऊपर भी उतने पैकेजेस होंगे, उससे नीचे भी उतने पैकेजेस होंगे। तो अगर आप मीडियन पैकेज देखोगे यहाँ पर तो देखो फोर एल पी ए है, फाइव एल पी ए है, काफ़ी कम मीडियन वैल्यू है भाई। अगर आप कंपेयर करोगे दूसरे university दूसरे कॉलेजेस के साथ तो काफ़ी कम है। इसके अलावा मान लीजिए अगर आप बी बी ए वगैरह कर रहे हो तो उसके अंदर भी आपको जो placement देखने को मिलती है वो काफ़ी कम ही देखने को मिलती है। जिनकी हाईएस्ट placement थी वो थी यहाँ पर eight to nine L P A की हाईएस्ट placement की मैं बात कर रहा हूँ। इसके अलावा जो उनका एवरेज पैकेज था वो था फोर एल पी ए का, और जो लोएस्ट पैकेज था वो था one point five L P A का। तो भाई अगर आपको हाईएस्ट पैकेज मिल जाता है टॉप College के अंदर पढ़ाई करके eight L P L P A का, नाइन एल पी ए का, तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। लेकिन अगर आपको लोएस्ट पैकेज मिल रहा है one point five L P A का तो भाई फिर तो कोई फ़ायदा नहीं है देखो, राइट। अगर आप one point five lakh per annum कमा रहे हो तो क्या है मतलब है, कुछ भी नहीं है। <laughs> I hope आपको आइडिया लग गया होगा भाई मान लो सी टी सी आपका one point five L P A का है तो आपके महीने की सैलरी फिर दस हज़ार ही हो गई, सी टी सी में बहुत सारी चीज़ें कट भी जाएंगी, तो फिर बहुत ही कम पैकेज है। और देखिए एक चीज़ मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि मान लीजिए आप IPU university से बी बी ए वगैरह कर रहे हो, तो अगर आपको टॉप College मिलता है जैसे कि महाराजा सूरजमल है, अग्रसेन है, विप्स है, जिम्स है, तो अगर आपको ये College मिल रहे हैं तो भाई आपको मतलब बहुत ही बढ़िया है, पढ़ाई कर सकते हो, फ़ायदा है आपको काफ़ी। लेकिन यहाँ पर भाई आपने देख ही लिया होगा कि किस तरह से आपको 120 से भी ज़्यादा College देखने को मिल रहे हैं। तो इसके अंदर भाई बहुत सारे ऐसे College हैं, मतलब टॉप को अगर आप हटा दोगे, टॉप टेन टॉप फिफ्टीन को अगर आप हटा दोगे तो उसके बाद बहुत सारे ऐसे College हैं जहाँ पर हाईएस्ट पैकेज ही आपको three L P A, four L P A भी देखने को मिलता है, मतलब हाईएस्ट पैकेज। और तो आपको देखना होगा placements के हिसाब से अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो आप College के बारे में अच्छे से जान लेना, उसके बाद ही आप admission लेना। अगर आपको टॉप टेन College के अंदर admission मिल रहा है बीबीए के और IPU university के, तो डेफिनेटली आप पढ़ाई कर सकते हो, आप admission ले सकते हो। लेकिन उसके बाद वाले College के अंदर placements आपको नहीं मिलने वाली है। बहुत ही बढ़िया, इस चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा। और IPU university को placements को लेकर के काफ़ी ज़्यादा अक्सर बातें होती है कि काफ़ी बढ़िया placements नहीं होती है। टॉप College की तो बहुत ही बढ़िया, लेकिन टॉप के बाद अगर आप देखोगे तो सच में placements काफ़ी कम आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो हम लोग आ जाते हैं फिर नोटेबल एल्यूमिनाई पर। तो देखिए जैसे कि मैंने पहले ही कहा था कि IPU university एस्टेब्लिश की गई थी 1998 के अंदर, तो भाई यहाँ पर काफ़ी यंग नोटेबल एल्यूमिनाई है आपको देखने को मिलेंगे, काफ़ी पुराने और बूढ़े <laughs> नोटेबल एल्यूमिनाई नहीं देखने को मिलने वाले हैं आपको। एक दो हो सकते हैं, लेकिन हो सकता है उन लोगों ने कुछ डिप्लोमा किया हो, डिप्लोमा के थ्रू भी हो सकते हैं एक दो एज्ड एल्यूमिनाई आपको देखने को मिल जाए। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखोगे तो देखो तापसी पन्नू है, वो IPU university से पढ़ करके निकली हैं। गौरव गोगोई है जो कि पॉलिटिशियन है, जो कि पुराने जो सीएम थे, फॉर्मर सीएम थे असम के, उनके बेटे हैं तरुण गोगोई के। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो प्राची तेहलान है जो कि एक्टर है। इसके अलावा गुनीत मोंगा है, फिल्म प्रोड्यूसर है। सौरभ भारद्वाज है, आपके पॉलिटिशियन जो आप अक्सर आजकल न्यूज़ चैनल पर देखते होंगे उनके भाषण को, तो सौरभ भारद्वाज जो है वो भी IPU university से पढ़ करके निकले हैं। इसके अलावा जितने भी आप यहाँ पर और देख पा रहे हैं वो एक्टर्स है, सिंगर्स है, एथलीट है, तो इस तरह के जो लोग हैं वो यहाँ से आपको ज़्यादा आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ टॉप College कौन कौन से हैं IPU university के, टॉप डिपार्टमेंट्स कौन कौन से हैं, तो ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
तो देखिए, मतलब मैं कोई रैंक नहीं दे रहा हूँ कि ये नंबर वन है, ये नंबर टू, ये नंबर, मैं कोई रैंक नहीं दे रहा हूँ, मैं बस आपको बता रहा हूँ कि कौन से अच्छे इंस्टीट्यूट्स हैं यहाँ पर। तो देखिए, यहाँ पर मान लीजिए आपको मेन Campus मिल रहा है तो भाई मोस्टली डिपार्टमेंट्स बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आपको मिलने वाले हैं, जिसके अंदर university स्कूल ऑफ law है, university स्कूल ऑफ आईटी है, इसके अलावा university school of management studies है। तो मतलब मोस्टली जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं आपको मेन Campus के अंदर मिलेंगे वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। इसके अलावा देखिए College की जहाँ तक बात है तो विप्स हो गया, जो मैंने जस्ट अभी आपको बताया था, Vivekananda institute of professional studies है, अग्रसेन है, जिम्स है, सूरजमल हो गया, इसके अलावा भारतीय विद्यापीठ स्कूल ऑफ engineering है, इसके अलावा भाई परमानंद College है, Delhi school of Delhi Delhi institute of advance studies हो गया, इसके अलावा रुक्मणी देवी है, ट्रिनिटी है। तो इस तरह के जो College है ये काफ़ी बढ़िया College है। अगर आपको इनके अंदर admission मिल रहा है डेफिनेटली आप admission ले सकते हो। मान लीजिए आपको बीबी वगैरह करनी है या फिर आपको कुछ और करना है तो आप admission ज़रूर ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। इसके अलावा और भी कुछ अच्छे होंगे, आप भी रिसर्च कर सकते हैं एक दो College के बारे में, तो आपको एक दो College ज़रूर मिल जाएंगे। अब बात करते हैं भाई पूरे पूरे कंक्लूजन की, जो भी हमने आज वीडियो बनाई है कि आपको क्या करना चाहिए, admission लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, कैसे आपको क्या करना चाहिए। तो देखिए, अगर आप Delhi में रहते हो और आपका भाई मन है कि मुझे तो Delhi के अंदर ही पढ़ाई करनी है, कहीं मुझे और नहीं पढ़ाई करनी है, तो अगर आप डीयू में भी अप्लाई कर रहे हो, अगर आप जेएनयू वगैरह सब में अप्लाई कर रहे हो, बाद में अगर आपके पास कुछ ऑप्शन मिलता है तो बैकअप के अंदर आप ज़रूर ज़रूर IP university को रख सकते हैं। बैकअप आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि यहाँ पर जो सीट्स अवेलेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर आपका कहीं पर admission नहीं होता तो IP university के अंदर admission होने के चांसेस मतलब यहाँ पर काफ़ी आपके होंगे, ठीक है। तो आप IP university को बैकअप में कंसिडर ज़रूर ज़रूर कर सकते हैं। और बाकी आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर आपको वीडियो सही लगी है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, और बस यही चाहता हूँ मैं कि आप सब्सक्राइब कर दें। <laughs> So bye bye and tata.